लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के जिलों में सभी राजनितिक दलों ने अपनी कमर कसली है आज उपी के गठबंदन सपा बसपा रालोट की बुलन शहर में सैयुक्त रैली हुई जिसमें बसपा सुप्रेमो मायावती और राष्टे लोकदल के उपाध्यक्ष जैन्त चोदरी शामिल हुए महीं आपको बता दे कि इस्रैली में बड़ी संख्या में भीड जुटी है गठबंदन में इस्रैली में सपा के राष्टे अध्यक्ष अखलेश यादफ मुझूत नहीं थे मायावती यहां बसपा प्रत्याशी योगे शिवर्मा के पक्ष में चुनावी सभा करने आई है ब्यस्पी सपा आरेल्डी की दूसरी साजा चुनावी रैली है यहां से सपा के धर्मेंद्र यादफ सपा प्रत्याशी है बुलन शहर में दूसरे चरण में जबकि बदायू में तीसरे चरण में मद्दान होगा मायावती ने मंच पर चरते ही सीम योगी अधित्यनाथ पर हमला बोल दिया उन्होंने कहा कि योगी अधित्यनाथ ने अलीवा बजरंग बली को लेकर बयान दिया था वो तो उनको यह बता रही है कि उनके अली भी है और बजरंग बली भी है उन्हें दोनों चाहिए दोनों के गट जोड से अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है बैराल लोगसबाद चुनाफ के दूसरे चरण के लिए ताबर तोड रैलियों का दोर जारी है लेकिन बाजी कोन मारेगा ये तो तेज मई को ही पता चलेगा काफी अच्छा रिजल्ट भी मिलने वाला है और इतना ही नहीं बलकि हमारे इस प्रण जोड के साथ में यहां पिछरावार्द वे अपर गास्ट समाज के हैं दुखी वर गिडिक लोगस भी तुड़े हैं जो ये लोग भी बीजेपी की केहंदर वे उत्तर प्रदेश सर्कार के गलत नितियों वे गलत आरे प्रण पूर्ण मुक्यमंदरी माया बती में राष्ट्य लोकल के राष्ट्य उपत्दर जैन चोधरी की संयुक सभा का यून किया गया है इसमें जन शेला पूमड़ा है और चोधरी अजी सिंग के पुत्तर जैन चोधरी ने बुलंसर को चोधरी चरण सिंग का बंस बताया है और किसानों से अपील किये कि गड़ बंदन को बोड करा जाए हम हमारे साथ हैं पूर विधायक जोधरी होसरा सिंग की सिंग बात करते हैं ताकि जोधरी जैन सिंग ने करण सिंग के बंस बताबने दरुश बारे में बताके नहीं चरण सिंग करते हैं यह सही बात दुग संग की बाहनी जाती है आज डिए प्रमा अगड़ पन देवे इसमें समाजवाद यह बश्मा सब लोग शावर कि आख만ो है और हम लोग कहा है जिसतर है बश्पा के बश्मा के लोगों ने और मुझपर नरभ में हैं के लोकल के लोग हों चाहिए चाहँ सामाद की दोग वह चाहिए इत्थारफाद योगस फिर्मा को देदाने काउने कीजिर देफ़ गजायर जोधी होसा सिंग जी मैं सुल्का नंचारी सेमें नुज फ्लन सवेर